से बना जाते हैं, profit goal क्या होता है, sales budget और then sales budget की बन्याद पे production budget and production budget की बन्याद पे raw material usage budget हमने discuss किया and then raw material purchase budget in quantity, raw material purchase budget and amount discuss किया, हमने direct labor time का budget discuss किया, direct labor cost का, variable or fixed factors के budget के हवाले से भी बात हुई और budgeted profit and loss भी बनाया जा सकता है, based upon this information, कुछ practice questions मैंने एक दो comprehensive class में discuss किये थे, but sell आपको कुछ करने को कहा गया था, कुछ practice and कुछ अगर आपने concepts पड़े हैं, और इसमें को issue है, तो firstly you may raise your questions now, और otherwise, आपको numerical solve करते हुए आपको problem आया, तो भी आप अपने सवाल पहले पूछ लें, ताए कि फिर उससे next भात है, हम मूं continue कर सकें, तो firstly questions आप से कहा जा रहा है कि आप पूछना चाहते हैं, तो आप पूछ लें, by raising hand, hand raise करें, I will allow you to speak, तो आप अपनी बात कर लें, तो आप अपनी बात कर लें, तो जी, once again, I am asking if there is any question, तो आप सवाल पूछ सकते हैं, if there is no question at all, then no issues, हम अगली बात को अपनी बात कर सकते हैं चाहते हैं, okay, thank you, नबीला, आपको अगर समझ आगी और आपने प्रेक्टस की है, there is no issue, that's right. okay, fine, जी, जिन बजट्स के हवाले से हमने last time बात की थी, उन से आगे चलते हैं और cash budget किस तरह से बनाया जाता है, उसको discuss करते हैं, उसके context में, मैं पहले तोड़ा से सकी है, आपके सामझे शेयर कर दूँ, question के अवाले से, और फिर उसको फदर आगे लेके चलते हैं, जी. जी, I hope ये Excel के फारी नजर आ रही होगी. जी, तो cash budget किस तरीके से बना जाता है, उसके बात करना लगी हैं, मैं पहले कुछ sketch आपके सामने discuss कर देता हूँ. Cash budget is like a cash account, जैसे आप cash account या cash flow statement बनाते हैं, जिसके अंदर आप receipts or payment करते हैं, that how much has been received and how much has been paid, and based upon that, आप a closing balance identify करते हैं, to cash budget भी इसी दरह से एक proposed cash account का नाम है, that whatever we are going to be, going to receive in the coming days, and then whatever we are going to pay from इस बन्याद पे forecast कर सकते हैं, अगर कोई cash का shortfall है, तो shortfall को पूरा करने के रिए, we may have to borrow, अगर मैं borrow करना पड़ता है, तो बॉर्विंग को टाइम प्लान कर सकें, तो जितने budgets आपने बनाई हैं, उन budgets का दवाम में देखें, तो आईजर पैसों का जिकर आता है, आईजर आपको पैसे receive होने हैं, या आई water आपके उसकी बुझानते पैसे pay करने हैं, for example, जैसे बात हो करेंगे इसकी वन्याद पर बात होगी और इसी तरह जब आप अगर परचेज करते हैं चीज़ों को रो मेटियल को तो यू नीड टू पे आप कितना अभी पे करेंगे कितना फ्यूचर में पे करेंगे और किस ताइंग पे करेंगे लाइक वाइस हिसे अपने पसकुछ आपके ऑने करनी गया हैं तो आप उनको और कि पे करेंगे। कितना पे करने कि आप ने को रÎक्से नीन फे पर दाइम तो आपने कब पे करना है कितना पे करना है उसको भी अकांट फॉर करने की जरूरत है इन दिस से मेलर वे आपको जो आपके सैलिंग एंड इंडिस्टेटिव एक्सफेंसेज दें जिने ऑपरेटिंग इस्फेंसेज भी कहा जाते हैं उनके लिए कितना आपने रिस के प्लान किया रहा सके कि हमारे पास कितना कैश आज अवेलेबल है और कितना आपको डियूरिंग दे पीरियोड मिलेगा और कितना आप फ्यूशर में पे करेंगे और आपके बास कितना अवेलेबल होगा कैश जी तो ये स्टर्टओ रहा है जी ओप्रिंग बैलेंस है कि हमारे पास ओप्रिंग बैलेंस आज किया अवेलेबल है इसपे अड करेंगे हम जितनी expected एकस्पेक्टेड रिसीट्स का जा सकता है इसमेर आप आट करेंगे वो डिसीट बिजनस के अंदर कहां से आती है मेंली बिजनस के अंदर रोपैसे आने का सोर्स है olduğynn q मॐ का स्टमर्स होती है collection for from customers से मुराद जो customers आपको पैसा दे रहे हैं based upon the sales अगर वो cash prices भी sales हैं ये credit basis के sales हैं जितने पैसे मिल रहे हैं आप आप इस प्रेंड करेंगे usually अगर हम business की बात करें बिजनिस के अंदर आम तोर पर जो main source of receipt होता है वो cash from collection from customers ही होता है sales की वन्याद के पैसे receive करते हैं बड़े में भी some other receipts also अगर कोई और receipt होगी तो वो भी लिखी रहा सकती है for the time में यहाँ पे mention कर रहा हूँ any other occasional receipt अब occasional receipt से मुराद जैसे आप business के अंदर बाज वकाद को subscribe sell कर देते हैं आपने business की building का कोई area रेंट पे दिया वाद तो उसके बदले में आपको पैसे मिल जाते हैं या आपने bank में पैसे deposit करा है तो वहाँ से interest मिल जाता है यहाँ बिजनस में होना जरूरी नहीं है कई जिनल कभी कबार किसी business में होगा जिसमें होगा उसका cash budget बनाते हुए मुसको उन receipts को भी शामल कर लेंगे वह एक से ज्यादा भी हो सकती है LCs यानि कुछ कुछ भी हो सकती है हम उनको यहाँ पर mention कर लेंगे इसके बाद इसमें से minus करेंगे हम expected disbursements या payments जो expected payments है वो हम इसमें से minus करेंगे expected payments कौन कौन सी है payment जो होगी वो for payment to suppliers हो सकती है सबसे पहले जब आप चीज़यां खरीदेंगे तो आप suppliers को pay करेंगे raw material के बदले में आप payment payment for labor cost होगी payment for factory overheads भी होगी और तमाम overheads बारी बारी लिखेंगे जिसके बदले में पैसे pay किया जा रहे है लाइकवाइज हम payment की बात करेंगे payment for operating expenses ठीके जी इसके रहाब है business के अंदर और payments भी हो सकती है जिसे आपने profit and loss account अगर financial accounting बेंग बनाया है company के लिए दो financial charges भी हो सकते हैं interest वगेरा और taxation भी हो सकती है और payments भी हो सकती है मैं for the time being यहां बेंशन कर रहा हूं any other occasional payment जो routine से हट के कोई और payments हैं तो वो भी हम यहां पे mention करेंगे जितनी payments होगी वो minus कर देंगे तो यह इस सूरतियाल के अंदर result होगा हमारा budgeted cash balance होगा जिसे budgeted closing cash balance आप कह सकते हैं हम आज खड़े होगे plan कर रहे हैं कि हमारे पास एक खास period के end पे कितना cash available होगा like यह हमारे पास opening balance था हम हम यह receipt की customer से कोई और source receipt मिली वो add कर देंगे और जो payments हमने करनी हैं वो minus कर देंगे अगर हम यह minus कर दें तो जो हमारे पास result होगा वो हमारा budgeted cash balance होगा which will be at the end of the period यह जो हमारा cash balance है यह इस period के लिए गर ending balance है तो नेक्स period के लिए this will act as an opening balance तो यह हमारे पास result निकलेगा मैं इसको एक question की help से solve करता हूँ और फिर आगे लेके चलते हैं जी आगे इसको कर दो कर दो कर दो कि यह कुश्चन है यह मैंने आपको और डी कुश्चन बेजे वे हैं मैंने वहां से कॉपी कर लिया और यहां पर आपके सामने पढ़ते हैं और पर आगे बात लेके चुलते हैं कैश बजट फॉर मैनेफेक्शर हम बनाने जा रहे हैं जैनुवरी वन कैश बैलन्स ऑफ दे क्राउन कंपनी इस फाइव थावजन लेट स्पोस्ट हम यह बजट बनाना चाह रहे हैं तो हमारे पास ओपनिंग वैलन्स की फिगर है वो बता दी गी है कि फाइव थावजन है ओके सेट फॉर्स फॉर मजंग और एक्सक्टेट तो बी ऐस फॉर जैनुवरी फेबरी की सेव आपको बताई गही हैं यहां पे आपके शामने मेंचन कर लेता हूं आ कर दाए यह बीमें क्रुकिंकर कलेक्शन हमें इसी से लिए तो मैं पता होना चाहिए से जैल सम्में बत आपको बताई जाए जाए जी तो जो यहां पर लिख लेते हैं यहां पर लिख लेते हैं जाकि हमारे लिए असानी हो सकें जी जो जनवरी की सेल सेह लिख लेटेश की सिस्टीफ़ ताजन फेबरी की सेल इस फिफ्टी-four थाजन शिक्स्टी-सिक्स थाजन सेल सेह लिख मार्च की इन 63,000 सेल इस अफ एप्रिन आगे देख लेते हैं किलेक्शन फ्रम कस्टमर्स फॉलो दिस पैट्रिन 55% in the month of sales यानि जितनी sales जिस महीने में होती है वो सारी की सारी sales के पैसे उसी महीने में नहीं आते हैं बलकि 55% उस महीने में आते हैं 30% in the month of following the sales 30% उससे next month में आते हैं बनता है और आगे लिखाव है रेस्ट जो 2% है वान कलेक्टिवल है जिसे हम बैड डेट्स कहते हैं आम तौर पे वो पैसे कलेक्ट नहीं होंगे तो अगर हम समझने की कुशिश कहने हैं जो चीज़ें जैनुरी में बेची जाएंगी उसके सारे पैसे जैनुरी में नहीं में आएंगे और इसे तरह जो मार्च में सहील होगी उसके कुछ पैसे मार्च में फिर एप्रिल और फिर में में जाके आएंगे यह बेसिक जो कलेक्शन प्लैन है वह हमें पता चला है अभी क्या बनाने वह पढ़ते हैं तो पर उसकी लाइट में इस चीज़ें देखते है पिर लिख आएंगे में मेंटिकल प्रचेस पर दिसंबर वह तैन थाज़न दिसंबर के महीने में जो प्रचेस की थी वह तैन थाज़न है यह माजी की बात हो रही है और फोर कॉस्ट प्रचेस पर दे कमिंग एर आर जैनिवरी में 12,500 फैप्री में 16,500 है मार्च में 13,000 प्रचेस पर चेज़न की पेमेंट उसी वक्त नहीं की जाती है बलके कब की जाती है अगले महीने में पर चेज़ने थार यूजिली पेड़ वाई 10th of the month following the month of पर चेस तेक्निकली उजैनिवरी में पर चेज़न की गई है इसके पैसे फैबरी में पेक्रेंगे सारी पे करें दिसमर की पचेसे होंगी वो जैनुवरी के अदर पे हो रही हो लिए ठीक है जी और इसके लावा लिखे अगर कैश एकस्पंडीचर और फौर्टी वन थावदन आर्फ फॉर कॉस्ट ट पर माद इसके इलावा जो कैश एक्सपेंसेज हमारे फॉर कॉस्स किये गए एंगो फॉर्टी बनता है रेक्वार्मेंट नमबर वन है जी एक्सपेक्टेड कैश कलेक्शन बनाएं आप जैनुवरी की भी और फैबरी की भी फैबरी की मांगे चाले हम जैनुवरी की भी बनाते हैं ताकि हमें पता चलचे सो जैनुवरी में जो कलेक्शन होगी अगर हम वो कल्कुलेट करना चाहें तो हमें collection plan पता है collection plan क्या है पहले वो लिख लेते हैं 55% collection होनी है in the month of sale ठीक है जी 30% collection होनी है in next month ठीक है और फिर 13% collection होनी है in next to next month इसे ही है जी यह हमारा collection plan बताया गया 55% in the month of sale 30% in the next month 13% in the next next month यह collection plan है हम इसी के light में देखते हैं कि हमें पैसे कब-कब मिलने हैं हम इस चीज की बात करें तो 55% in the month of sales है मुराद यह है कि जैनवरी की बचेज है sales है 55% January में collect होगी कुछ पर February में कुछ मार्ट में collect होगी लेकर अगर हम collection of January calculate करना चाहते हैं collection of January यानि January के महीने में कितनी होगी collection तो January के महीने में January की अपनी collection 55% of January sale तो होगी लेकिन क्या January के महीने में collection January से अगले महीन होगी आएगी नहीं January से पिछले महीन होगी sale की collection January में आ रही होगी तो जो 30% collection है 30% of December sales के पैसे January में collect होगे क्योंकि December में जो सेल होगी उसके 55% December में हो जाएंगे 30% जाके कब हो रहे होंगे January के अंदर और अगर हम इसी तरीके से देखना चाहें कि हमारी जी अभी पूरी नहीं हुई जनुरी में collection जो है 13 महीनों का collection plan है तो 13% of November sales November की sales के पैसे भी business में collect होंगे 55% 30% 13% इन इन महीनों के sale का जो के pattern 3 months का है तो यानि जो November में sale होगी last year उसके कुछ पैसे November में आए होंगे कुछ पैसे December में आएंगे कुछ पैसे January में आएंगे और जो इसलिए पिछले महीनों की sales में हम include कर रहे हैं उन sales के पैसे अभी हमें मिलेंगे इस period के अंदर इस चैर्वरी वाले मंत के अंदर और इसी तरीके से अगर हम देखें जो हमारी collection होगी February के अंदर नम उसका भी अगर प्लान देखना चाहें तो फैबरी में जो collection होनी है जी जो फैबरी में collection होनी है फैबरी की अपनी sales की collection फैबरी में होगी और 50% होगी 55% अब फैबरी से पिछला जो महीना है उसके पैसे जैसे दिसंबर जो सौरी फैबरी से पिछला मेना जैनवरी है जैनवरी की sales के पैसे 55% तो जैनवरी में मिल गए और 30% कब जाकर मिलने है हमें फैबरी के अंदर तो 30% ऑफ जैनवरी sales फैबरी में आएगा और इसी तरीके से 13% हमें दिसंबर की sales का मिलेगा इस महीना के अंदर फैबरी के अंदर अधर फिर प्लान पर गोहर करें जो दिसंबर में कुछ पैसे डिसंबर में आए उसके कुछ पैसे और कुछ मार्च में आएंगे जैनुरी फैब्लरी के अपनी से पैसे 55% यहां पर क्लेक्ट के रहेंगे पहले जरा यह प्लान जो मैंने डिसक्स किया है अगर इसको समझ पाए हैं तो यह बता दें पहले और अगर कोई क्यूरी है यह कैसे गलेक्शन मैंने सामने की आपके क्यूरी है तो आप बता दें जिए अब दो सबूर साब थैंक यू जी गुलाम पास साब भी कह रहे हैं समझ आगे किसी के सवाल नहीं है तो आपको समझागी है वेरी डाइचे इस तरह से प्लैन है तो टेक्निक अली हमें तो सेल्स रिक्वाइड है कलेक्शन केल्पूर्यट करने के लिए वह जैनुवरी साथ के साथ साथ दिसंबर और नॉमंबर की सेल्स रिकॉर्ट है जबकि जो हमारे पा अवेलेबल नहीं है तो टेक्निकली हमें ये टेक्निकली हमें उन दो महीनों की सेल्स भी रिकॉर्ट है अगर उन दो महीनों की सेल्स हम क्यल्कॉलेट करते हैं तो जा कि हमारा काम बनता है यानि हमें नवंबर की सेल्स भी रिकॉर्ट है हमें डिसंबर की सेल्स भी रिकॉर करते हैं अब जानवा स्टेट्मेंट मैंने का देमें बाद में डिसक्स करता हूं आपके सामने लगते हैं ऑन जैनुवरी वन अनकलेक्टेड अकाउंट्स फ़र नवंबर और डिसम्बर वर अफ तर प्रीविस एरा 12,500 थर्टी नाइन थाजन वन फिफ्टी यह कलेक्टेड अमाउंट्स की बात नहीं हो रही अनकलेक्टेड यानि जो पैसे जैनुवरी की पहली डेट पे जा दूसरे लफ़ जो हमें ड बताय जा रहे हैं नवंबर के पैसे बताय जा रहे हैं जो कलेक्ट नहीं हुए 13,515 अब दरा बात को समझना है यह सेल्स नहीं है हमें तो सेल्स की तलाश है अबकॉस हम सेल्स पता होगा तो उस की वनयाद वे हम क्यलकुलेट कर पाएंगे कि कितनी collection अब January और February में इन sales क्यों नहीं है यह बताया गया कितनी uncollected amount है तो कितनी uncollected amount है इस से हम आगे चलेंगे और sales calculate करेंगे अब November वाली calculation देखें तो November के sales के November में पैसे कितने percent collect होगे होंगे 55% ऐसे यह फिर November की sales के कुछ पैसे December में collect होए होंगे 30% तो हमें यह 13,500 जो बताया गया है यह बताया गया है on which date 1st January या दूसरे लफजों के अंदर 31st December तो यानि November और December तो गुजर गया तो उनकी collection भी हो चुकी है तो total amount जो है उसमें से 85% collection हो चुकी है और यह amount जो है यह reflect कर रही है 15% को यह amount जो है यह बराबर है 15% के जी यह amount बराबर है जो uncollected amount है यह amount बराबर है यह reflect कर रही है 15% को यह हमने कैसे calculate किया है है नवंबर में नवंबर की sales के पैसे आ जाएंगे 55% नवंबर की sales के अगले महिने में पैसे आ जाएंगे 30% जो remaining amount है जो के uncollected है वो remaining amount 15% के बराबर है so if this amount is equal to 15% तो मैं करना क्या चाहिए इसको 13,500 को 15 से multiply और 100 sorry 15 से divide और 100 से multiply करेंगे तो we can come up with कि हमारी कितनी sales बनती है so 13,500 divided by 15 into 100 अगर solve करते हैं तो 90,000 की sales हैं जो के हमारी नवंबर के महीने में हुई हैं हमें बताई नहीं की हमने खुद से calculate की हैं अगर इस में कोई confusion है तो मुझे बता देजी तो मुझे बताएं मैं उसको दुबार explain कर देता हूं और अगर समझ आ गया तो भी कोई जवाब देगे को एक आदू रहा है अच्छे जेंट्लमेन आपने का we will not calculate as 13% because 2% uncollectable है आपका अच्छा सवाल है लेकिन अब आप गोर करिएगा ये बताया कि है जैनिविडी वन पे जो amount आपके बास balance के दोर पर पड़ी है वो 13,500 है तो हम ये देगने उससे पहले collect कितने हो गए सो इतने collect होगे ये बाकी 15% को रिफलेक्ट करेंगे because इस amount में से 13% बाद में collect होंगे और 2% बाद में collected नहीं होंगे अब तीन महीने गुजर जाएंगे अभी हम सरफ इतना करेंगा इतनी collect होगी amount वह minus करें आउट फंडर परसंटेज को रिफलेक्ट करती है अब इसी तरह हम दिसंबर की सेल्स भी calculate करते हैं अब की सेल्स जो दिसंबर में हुए उसके दिसंबर में पैसे 55% कलेक्ट हो गए ठीक है अगर दिसंबर में 55% कलेक्ट होगे दिसंबर के बाद हम जैन्वी वन पे खड़ें तो इसका मदलब सरफ एक महीना गुजरा है जो 39,500 की amount है ये कितने परसंट को reflect कर रही है 45% को अगर य सकते हैं कैसे 39,150 multiply किया जाएगा sorry divide किया जाएगा इतने परसंट के ये बराबर है 45 और multiply कर दिया रहे 100 से तो हम वेल्यू तक पहुंच सकते हैं 39,150 divided by 45 into 100 तो 87,000 अमारी amount बनती है sales की जो के December की sales है I hope बात समझ आई होगी अगर समझ आगी है तो कोई बंदा respond कर दे जी अगर समझ आगी है तो बता दे anyone कोई एक volunteer बता सके अगर समझ आगी है that's great जी गुलाम अबास साब ओके now if we done with this अब हम पहले ये collections calculate करते हैं ठीक है जी हमें बताया गया कि ये collection plan हमारा चलेगा कि जो December January की collection है उसको गर calculate करना चाहें तो जितनी sales January के उसका 55% हमें मेलेगा तो January की sales हमारे सामने मौडूद है हम कर सकते हैं उसको मैं आपके असानी के लिए आप लिख पर देता हूँ 65,000 multiplied by आप करेंगे जनाब इसका 55% जो result निकलेगा आप हम आगे लिख लेते हैं ठीक है इसे दर अगर December की sales की बात करेंगे तो December में जो sales है भी आपकी वह 87,000 है multiplied by 30% फिर अगर हम बात करें इसे अगले महीने में तो November की लिए sales है वह हमारे पास पहुंद हुद है है तो हम calculate कर लेते हैं तो 65,000 जी फिर इसके बाद 87,000 multiplied by 30% जी देन 90,000 multiplied by 13% ये पहले वहले हमने गलत कर देंगे 55% था जी अगर यहां दक समझ आई है तो 65 का 55% ये वेलू बनती है 26,27 और अगर इसका sum कर लें तो जो हमारे total पैसे collection होनी है January के मन्त में that is 73,550 अगर समझ आई है तो जड़ा बता दें तो अभी पूछ लें जी अगर समझ आई है तो को रिस्पॉंड कर दें एनिवन वालेंटियर चलें अब दो सबूर साब आज आपको समझ आ रही है अक्ति लोग तो मेरे खाल में सो रहे हैं यह नइवेस यहां के चलतें जी नाओ collection और फेबरी अब हम फेबरी की कलेक्शन की बात कर रहे हैं तो फेबरी की कलेक्शन का दरीका का हमारे सामने मौदूद है फिप्टी जी मैं जरा इसको कलर कर देता हूँ पार्टिशन्स ही ओज़ें जरा हमारे पास जी अब हम बात करें तो हमारी फेबरी की सेल का हमें कितने पैसे मिलने हैं 55% तो फेबरी की सेल हमारे पास मौदूद है 54,000 है जी वो 54,000 multiplied by 55% इसी जरा जैनुवरी की सेल का तो जैनुवरी की सेल हमारी 65,000 है multiplied by 30% इसी जरा हमारे पास डिसमबर की सेल है और डिसमबर की सेल हमना खुद कैलकूलेट की 37,000 और इसका 13% हमने कैलकूलेट रगे तो यह हमें फेबरी की कलेक्शन में लेगी जी मानूर आप पूश रही हैं जी में नवंबर की सेल कैसे कैलकूलेट की है मैं दुबारा बता देता हूँ आपको पहले जरा इसको अमस्वार करें जी अब हमारे पास जो सेल्स हैं वो 54,000 है 55% कलेक्ट होना है देन आपका 65,000 सेल्स है और इसका 30% कलेक्ट होना है और अगर इसका सम कर लें ये टोटल पैसे जो हमारे करें फःबरी में कलेक्ट होंगे वो हमें पता चलते हैं जектив जी अपका स्वाल ये एक कि नमँबर के सेल्स कैसे निगा लिए निवयर बर की सेल्स के बारे में इंफॉमिशन दी गे थी कि नमँब्र के सेल्स में से पासे तो हम बात करेंगे कि जैनुवरी वन या दिसम्बर 31 तक आते नवंबर की सेल्स की कितनी कलेक्शन हो गई है पहले वो पता करते हैं तो 55% प्लैन ये कहते है 55% कलेक्शन इंद मन तब सेल होनी है 30% अगले महीने में तो नवंबर की सेल के पैसे कुछ डिमंबर में आगे कुछ दिसम्बर में आगे तो सो फॉर जो पैसे कलेक्शन हो चुकिया है वो 85% है और रिमेनिंग अमांट है वो अनकलेक्टेड है तो जितनी अनकलेक्टेड अमांट है वो 15% बनती है ये अनकलेक्टेड अमांट 15% को रिफ्लेक्ट करती है हम इसको 100% में convert किये और ये value find out किये I hope समझ आई होगी मानुर अगर सवाल है तो clarify कर लें आप अब भी समझ नहीं आई तो अभी दोबारा पूछ लें सवाल समझ आगया तो रिस्पॉंड कर दें आपने सवाल किया तो बता दें आपको समझ आगया जी ठीक है ओके नाओ हमने ये collections calculate कर ली अब हम जा requirement की तरफ चाहते हैं तो question में requirement हमें कहीगी एच्छी तो अगर हमने ये calculate करना है इसका तरीका कहा है हमारे पास साला हमने calculate कर लिए और अब हमारे पास है एक्सपेक्टेड कैश election during February बताएं वह हमने अभी भी calculate की हैं ये cash collections during February हैं February में कितने पैसे collect होंगे 60,500 जी इसके बाद लिखा हुए एक्सपेक्टेड कैश balance on February 1 बताएं अगर आफ February 1 का cash balance बताना चाहते हैं तो you need to prepare the cash budget for February 1 तो मैं यहां पर यह cash budget बनाता हूं for the month of February जी मैं cash budget बनाता हूं for the month of February मैंने ज़रा सानी के लिए यह यह मैंने फैबरी के जैनुवरी के फैबरी 1 का balance पूछा किया है तो जैनुवरी के जो budget बनेगा जैनुवरी के end पर जो बचेगा वो हमारा फैबरी का opening balance होगा तो opening balance बारे बाद जैनुवरी के receipts collection from customers तो वह हमने calculate कि है 6510 बनती है अगर आप दोबारा मैं आपको दिखा देता हूं जैनुवरी फैबरी की हमने collection निकाली है जैनुवरी की collection 73 550 है और फैबरी की collection ही है तो जैनुवरी के बजट बनाने तो जैनुवरी की collection इस हमें add करेंगे 73 550 हमारी collection है वह हम इसमें शामिल कर लेते हैं 73 550 अब चुक्के और कुछ नहीं लिखा हुए नहीं अगर कुछ लिखने की जरूरत नहीं है अगर होगी तो मैंशन कर लेंगे अभी हमें ऐसे जिसको लिखने की जरूरत नहीं है अब इसमें से बाइनस करेंगे एक्सेक्टेड पैमेंट पैमेंट टू सप्लाइर्स के बारे में जो पर्चेस के बदले में पैमेंट होनी हैं वो बताए गया था कि अगले महीन हों की बताए गया है थी ऑर पर लिखा गया था तक पर पर शेजर आरे युजिली पेर बाइद टेंथ अब दौ मन्थ फालो होगी होगी और दिसंबर की बचेज हमें बताएगी है टैन थाफजन एट टैन थाफजन पे हो जाएगा सप्लायर को फॉर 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 फॉर्टी वन थाफजन के हैं अगर हमें यह हेडिंग वाइज इस तरह से बताएं वो लेबर की ओवरेड गी और बाकी चीजों की पेइमेंट कितनी है तो मुझ तरह से मेंचन कर लेंगे अधर वाइज हम वन लाइन में जैसे यहां पर लिखा है उन्होंने जो बताया है उसी तरह से मैंचन कर लेते हैं जी तो मैंनिस कर लेते हैं इसके अंदर से अधर एक्समेंडीचर और वो कितने बताएगे हैं अधर एक्समेंडीचर और फॉर्टी वन थाउजन इच मंत और ये कैश एक्समेंडीचर हैं खुद लिखा हैं फॉर्टी वान ताजन अगर हम बजचेट टैश बैलस निकालना चाहते हैं अधर अधर पीरियर्ट आच जार ओपनिंग बैलेंस था तेहतर पांट सो बचास हमें रसी जैनवरी तो हम फैबरी का बजट बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं तरीका कार मैं उसी के सामने कॉलम लिखती है मैंने फैबरी का तो जैनवरी के एंडिंग बैलंस है वो फैबरी का ओपनिंग बैलंस होगा तो दूसरे रफजों में यहां पर जो बैलंस होगा वर सताइ इस पांसो 50 होगा है इसमें आड़ करेंगे तिनी फेबरी के हमने कलेक्शन की है तो फेबरी की जो कलेक्शन थी हुआ हमने कैल्कुलेट गी थी वो 60 थाफंद 510 थी तो 60,150,60510 वो लिख लिए हमने इसके लावा payment to supplier और supplier को payment क्या करनी है हमने जिस महीने हमें परचेज होती है उससे अगले महीने में तो January में December की payment होगी है और February में January की payment होगी है परचेज किया जा रहा है वो फारहाँजार पांट सो है और इसके इलावा अधर कैश expenditure हर बंद के 41,000 थे तो यह हमारा closing balance निकल आएगा February का आप requirements पर गोहर करते हैं cash collection during February बताएं वो हमने calculate की February वन का opening balance बताएं तो दूसरे लफजों में जो January का ending balance है वो February का opening होगा और पर इसके अलावा cash balance at the end of February 28 का आगे यह अगर कोई आगे तो पूछ सकते हैं जा अगर समझ आ गया है तो वैल और अगर कोई इस पूछ लें अधर रिस्पांड कर दें कि हमें समझ आ गया जा जी तोने दैट्स क्रेव जी गुलाम वाज गुफरान अब्द सुहूर आपको समझ आ गया है तो डान जी जहाजेव आपने हैंड डेस किया है जी आज़ाज़ आप पूछे इसलाम अलेक्म सार्थ जासकता है जी बरुकल जा सकता है जी बरुकल जा सकता है जानाव तो बैसिक समझ आगे उसके बात कर लेते हैं जी नवीला आपने क्वेस्टन किया है कि हम उन क्रेटिबल का क्या करेंगे तो जो पैसे क्लेक्ट नहीं होंगी उसका कैसे लेना देना नहीं होता आप जड़ा बेसिक जनल एंट्री को रीकॉल कर सकें जब आप कोई एक्सपेंस कड़ते हैं तो कैश क्रेडिट होता है लेंगिन अगर बैट की निक्री डिकॉर्ड करें, बैड द्स टैबट होते हैं और शाइद अब सिब्स को या पर रियो इंफ दैट contribution ko क्रेट कर रही होते हैं यह टेक्निकली कैश बेसिस का एक्सपेंस्ट नहीं है जो किह क्लेक्ट नहीं होना तो ना receipts में count हो सकता है ना payment में count हो सकता है अगर collect हो जाएगा तो receipt में count होगा तो अगर uncollectable है तो we will not report it anywhere in cash budget यह हम expenses का budget नहीं बना रहे हैं अगर expenses का बना रहे होंगे तो जो amount uncollected है वो definitely expenses में count होगी लेकिन for the sake of cash budget अगर हम बात करेंगे कि कौन सी amount pay की जानी है तो uncollectable के बदले में कुछ पैसे pain नहीं होने नवीला समझ आगया तो respond कर दें और अबास वज़ा आपने कहा है budgeted closing cash balance मुराद के at the end of period हमारे पास इतना balance available है नहीं होगा बलकुल ऐसे ही है कितना balance है नहीं बलकि हमारे पास होने का chance है हम January 1 पे कड़े हैं हम यह सोच रहे है हमारे पास January के end पे 27,550 available होगा तो अगर हमने अपनी payments को plan करना है for the month of February कि हम किस-किस बंदे को date दें कि February में हमसे पैसे ले लें तो हम January के start पर यह product कर सकते हैं कि हमारे पास January के end पे इतना पैसे available होगे so we can make payment from this amount in the month of February तो यह हमारे पास available होगा budgeted cash balance है we are thinking of कितना balance हमारे प जी अगर समझा गया तो ग्रेट जी अगर समझा गया तो that's great अब जो एक साहब ने सवाल किया है मैं उसकी light में एक और question यहां पर आपके सामने discuss कर देता हूं जिससे I hope आपको समझा जाएगा कि अगर यह साहब ने का कि अगर negative बच जाए तो क्या होगा वो मैं आप से share करत हम जना करता है झाल झाल जेंटलमेन आप जरा सवाल पर गोहर करें हम अभी बजट बना रहे हैं जब एक्चुली नेगेटिव बैलनस आएगा तो उसका तो कोई रिस्पॉंसिबल होगा अभी अगर हम बजट कर रहे हैं तो बजट को बना के हम यही समझना चाहरे हैं कि अगर नेगेटिव आ रहा है है तो हम उसको अवेल करने की कोशिश करें नेगेटिव कैश बैलनस आजाना किसी प्रिट के एंड को बुरी बात नहीं है आप यह समझें कि आपने इसी की लाइट में अपने पैबल्स को प्लान करना अपने रिसीक्स को प्लान करना अगर आप कन्वेंशनल तरीके से चल लिए और इसकी बुनियाद पे आप चलेंगे और जिनको पैसे देने उनको भी स्टेंडर टाइम देंगे लिगन अगर आप इस तरह करते हैं और आपको नजर आता है कि मन्थ एंड पर आपके पास पॉजटिव भी बलके नेगेटिव बैलनस बचेगा तो उसको ओवर कम क मिधेट वज्टेह हैं नट आपो लिए लेटर लेटर आउं पे करेंगा और थार्ड ली अगर यह दोनों अ isspit लिग नेगन के और से फिटिव चैडिव हो जाएगा करते हैं तो इसको लेने के लिए आपको रुणिंग से रुजू करना पड़ेगा अगर बैंक से रुजू करेंगे टाइम से पहले तो ही आप उस चीज़ को टच कर सकेंगे मैं ये एक एक पहल आपके सामने शेर करता हूं आपके से समझ आएगे तो डबी कंपटी प्रिपेर्स अ मंतली कैश वर्जट ड्रलेमें डेटा फर दो ऑपरेटिंग इस गिवन ब्रोव सेल्स बताई है डारिक में पर चेज लेबर मैनिफेक्शनिंग ओवरेड सेलिंग इनिस्टेटिव ए सेल्स अगर हम जैनुवरी और फेबरी का कलेक्शन कैलकुलेट करना चाहें तो मैं पहले जहां पर लिख लेता हूं तरीका कार के सिक्स्टी परशन्ट होता है उसी महीने के अंदर इसका मतलब सिक्स्टी परशन्ट जैनुवरी की सेल्स का जैनुवरी में ही कलेक्ट होगा और उससे पिछले महीने की सेल्स का 25% कलेक्ट होगा और उससे पिछले महीने की सेल्स का 15% कलेक्ट होगा यहां पर अन कलेक्टेबल की बात नहीं है तो जदनी जदनी अवांट कलेक्ट होगी हम उस चीज को यहां पर लेख सकते हैं यहां पर जो मुझा पता है वहां साथ-सा से तो आप calculate कर पाएंगे हम calculate कर लेते हैं 350,000 multiplied by 60% फिर जो December की sales है और आपको November की sales अगर वो मिलेंगे तो आप ये calculation कर सकते हैं अब इससे अगले महीने की भी मैं साथ ही कर लेता हूँ अगर February की आपने collection निकाल ली है तो February की collection में February की अपनी sales का 60% collect होगा उससे अगले महीने में 25% collect होगा और उससे अगले महीने में 15% collect होगा तो अब हमारे पास जो sales मौजूद है अब हम देख लेते हैं जो February की sale है वो है जनाब जी 400,000 और multiply आपने इसको करना है 60% से जी यह साथ हम calculate भी कर लेते हैं हमारे पास sales मौजूद है 400,000 multiplied by 60% जी और जो January की sales है हमारे पास वो 3,50,000 है multiplied by 25,25% तो हम यह अगल कुर लेते हैं तो हम यहां पर उसको फिल कर सकते हैं उसके लिए इन दोनों महीनों की sales हाई है आगे देखते हैं ही 30% of direct material are paid in cash in the month of purchases और and the balance is due to be paid in the month following the purchases तो जो purchase के रहाता है material वह सारे का सारा उसी महीने में पेह नहीं होता बलके 30% उसी महीने में और 70% उसे अगले महीने में पेह लिखा है all other items above are paid in the month has incurred बाकी यह नहीं manufacturing overhead selling expenses यहां उसी उसी महीने के उसी महीने में pay हो जाते हैं depreciation have been excluded from the manufacturing overhead and selling administrative expenses इसको exclude ही करना था उनने खुद ही कर दिया because depreciation के बतले में पैसे का outflow नहीं होता अब इसके बात बताया है credit sales नवंबर की दो लाक है पिछले सवाल में हमें खुद नवंबर की sales और December की calculate करना पुड़ी यहां पर December की sales हमें खुद बता दी है calculate नहीं करना पड़ी to 90,000 sales है और इसका हमें 15% collect होना है तो हम वो 15% solve कर लेते हैं जी November की December की sales 2,90,000 multiplied by 15% तो यह हमारी collection बनती है February की और January की भी calculate कर लेते हैं हमारे पास अब December और November की sales की information आ गी है जी December की sales to 90,000 multiplied by 45% value calculate करें 2,90,000 25% और जो November की sales है उसके बारे में बताया गया है वो 2,00,000 है यह हमारी collection बनती है और फिर पता है पर चेज़स अब डारेक्ट में डिसमबर की नाइंटी थावड़न है जो के पर चेज़स के बारे में बताया जा रहा है कि पे कब होना है यानि अगर दिसमबर हम पर चेज़स की payment निकालना चाहें तो तरीका कार यह है कि जो जैनिवरी में payment होगी वह होगी जो 30% है वो जैनिवरी पर चेज़स की और 70% होगी डिसमबर पर चेज़स की तो हमें यह information मौडूद है हमारे पास पर चेज़स जैनिवरी की एक लाग दस हजार है तो हम क्यालकुलेट कर सकते हैं उसकी वेल्व एक लाग दस हजार मौल्टिप्लाइट बाइ 30% 33,000 बनता है वो फिर 70% डिसमबर की पर चेज़स का और डिसमबर की पर चेज़स की information हमारे पास आ गई 90,000 है डिसमबर की पर चेज़स तो 90,000 का 70% होगा तो इसका मतलब जैनिवरी में तो टोटल पेमेंट होनी है वो यह है इसी तरह अगर हम एग्री की पेमेंट निकालना चाहें तो जी पित अगर नकालना चाहते है तो 30% आफ फेबरी पर चेजह कंपे करेंगे और 70% अब जैवरी की पर चेज़स हम पे करेंगे तो इस और फ़ाइबरी की पर चेज़स कितनी है 120,000 value calculate कर लेते हैं 120,000 multiplied by 30% और 3 sorry 110,000 और इसका 70% हम पे करेंगे तो ये हम payment करेंगे इन purchases की इसके बाद लिखाए है other receipts January में collection of December interest receivable is 3000, February के अंदर proceed from sale of securities ये वो occasional receipts है जो मैंने का हार महीने में नहीं मिलती इसी तरह other disbursement February में 20,000 की गी है company का cash balance is expected to be 50,000 January 1 पे company का 50,000 अगर balance है तो हम स्टार्ट करते हैं यहां पर लिखना 50,000 हमारो opening balance है ये उसी तरह से हम calculate करेंगे January के लिए भी और February के लिए भी तो मैं यहां पर insert कर देता हूं हम पहले January का budget बना रहे हैं 50,000 का operating balance है और cash collection from customers वो हमें बताई गई है रेटा में वो हम देख लेते हैं जी हमने हुद जो calculate की है जी हमने calculate की है जो हमारी collection बनती है तीन लाग बारह जार पांसो जैनुवरी की collection है तो तीन लाग बारह जार पांसो इसके लब अधर occasional receipt के बारे में भी कुछ ना कुछ बताया है वह वह भी हमें देखना होगा जी कितना बताया है वह परसन ठालूँ जी जो calculate and receipt sales के बारे में ये बताया है कि interest receive होगा है तो यहाँ पर वो लखेंगे interest receive वो जो interest receive हो रहा है वो january में receeve हो थ्री थाउजन का जी और इसके बाद हम पेडस की बात करेंगे तो पेडस की बात करेंगे तो फेमंट तो सक्ट सप्लायर फ्ठ वहिंस वह हमने जैनवरी की पशेजस की पेडस की पेडस की पेडस हम frenchi निकाली है कि वो उसी महीने में पे होने है तो डारेक लेबर जो है जी वो पे की जाएगी 85,000 जैनिवरी में फेक्टरी ओवरेड्स पे के जाएंगे 60,000, 75,000 के ऑपरेटिंग स्पेंसे हैं इसके लबादर डिस्पर्श्मन फेबरी के अंदर है जैनिवरी में कोई और पेमेंट नहीं है यहां पर चाहिए ना भी लिखें और अगर हम प्लस माइनस कर लें तो हमारे पस क्लोजिंग बैल बजटेड कैश बैलन्स एड दे एंड अफ पीरिड निकल आएगा वो 49,500 का है यह हमारा बजटेड कैश बैलनस है अट दे अफ पीरिए अब हम इसी की बुनियाद पे फेबरी का बजट बना सकते हैं यह जो एंडिंग बैलनस है यह ओपनिंग बैलस बन जाएगा 49,500 इसम अब रिसीट्स हमने कैलकुलेट की थी जी थे दीस पर जी 371,000 और जो पेमिंट की है हमने परचेज की वो एक लग तेरह हजार है तो 371 और एक लग तेरह हजार हम दोनों यहां पर हम चाहिए होगा 371,000 अब इसके रहाबा अदर रिसीट्स के अंदर हमें यहां पे इंटर सामने दो जिलो लिखना होगा लेकर हमें जो रिसीट्स हुई है फ्रॉम सेल अफ सेक्यूरिटीज अब यहां पर मैंशन करेंगे सेल ऑफ सेक्यूरिटीज पैसे आए हैं यहां पर जिलो हैं लेकिन फैबरी के महीने में पैसे आए हैं और वह 5000 है वो ऐसके बात पेमिंट्स तो उसकी बात करें तो पचैसे की पैमिट अपने दुबारा देख लेते हैं जा ते करें प्चैस की पैमिट्ड हमारे पास थी एक लग 2,13 कि今ई यह अ तो एक लग अ तेरा हारा हमारी पेमिंट है ibaक यह इसके लावा बागी expenses हम उसी उसी टाइम पे कर रहे हैं तो वो है जी इसके इलावा डारेक्ट लेबर एक लग पंदरा हजार जी और लेबर के बाद 75,000 का फेक्टी ओबरेड है 80,000 के ये expenses हैं और इसके इलावा अदर डिस्पर्श्मेंट जो है वो 20,000 फ़र पर्चेज अफ लैंड है फेबरी के अंदर तो वो लखेंगे पर्चेज अफ लैंड लेकिन ये expense होए ये जैनरिवरी में नहीं आएगा बलके फेबरी में आएगा ठीक है ठीक है और अगर हम balance नकालते हैं यहाँ पे तो 22,500 बनता है अब आप देख लिए यहाँ पे रिक्रिक्वार्मेंट अदे कंपनी मॉंट मिनिमम कैश बैलेंस और 40,000 तो अगर कंपनी मिनिमम कैश बैलेंस कुछ मेंटेन करना चाहती है तो इसका मतलब यहाँ पे कंपनी को कुछ ना कुछ बोरो करना पड़ेगा वो ए आड़ कर देता हूं इनको आपने समझ लेना है कि हम इसमें एड़ करेंगे अगर हमें कुछ डेफेसिट होता है नेगेटिव बैलनस आ जाता है या पॉजिटिव आ जाता है तो हम जब जितना शॉर्ट फोल होता है उसको बारो करते हैं तो हम बार्विंग को एड़ जी वो कितनी बार्विंग करनी पड़ेगी 22,500 आपका बैलनस आरा है जबकि आपको 40,000 चाहिए आप 40,000 में से 22,500 माइनस कर दें तो आपको 17,500 बारो करना चाहिए यह जो 17,500 है यह आप इसके अंदर एड़ कर दें तो आपका क्लोनिंग बैलनस चाहिए वो 40,000 हो जाएग हाँ अगर कोई आपने बारो किया है इसी तरह से और अगले महिने में सर्प्लेस बैलनस आ जाता है तो आप उसको रीपे करेंगे वैसी सूर्तेहाल में रीपेंट्मेंट आफ बारोविंग लिखा जाता है एंड़ पे और वो हम यहां पर लिखके उसमें से माइनस कर अगर हम 5-10,000 जितना भी बैलनस आरे हैं अगर नेगेटव आ जाता है तो वह नेगेटव और साथ जतना आपको मिनिम्म बैलनस रिक्वारड है उन दोनों को मिला के अब बैंक से लाइन अफ क्रेड़ की वसेलिटी ले सकते हैं और आप उस शॉर्ट फॉल को पूरा कर सकत हैं आप समझ आई होगी बात जी तो फिर यह जो कैश बजट से रिलेटेड क्वेस्टन जैना वी नीड तो प्रेक्टिस थैं आप इनको सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के बाद नेक्स्ट वीक के अंदर हम आपके सवालों को अकाउंट फॉर करेंगे अब यह जो स्टाफ है जो मैंने सॉल्व किया है आप वहां से इसको फिक कर सकते हैं जी यह होप समझाई होगी अगर कोई करेंगे यही इसी लिए पर बजट बनाया जा रहा है जालेंजी ओके दैट्स वाल फॉर दे इंशालला नेक्स्ट वीक में आप से व्लाकात होती है यही इसी लिए पर बजट बनाया जा रहा है देट विए कि लिए जी मानूर आप भी सवाल पूछ लें कुछ लें कुछ लें तो आप पूछे करें अब्दु सबूर आप बूच लें अच्छा अब्दु सबूर साब आपने भी गलती से अंड रेस कर दिया जी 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 पूछें जना ये मैं एक्जिबिट कर रहा था एट पॉइंट पॉर ये जो चैप्टर एट में है ना जे जे इस ने ये जो प्रोडेक्शन बजट है उसका लास्ट कोर्टर में इन्हों अगले क्वाटर की सेल को पहले देखने हो डेटा में जो स्टेटमेंट्स लिखी हुए एक्सबेट से पहले उसमें अगले क्वाटर की सेल बताई गई होगी फिर उसका टॉंटी परशंट ही लिया गया होगा अगर वैसे कर लिया गया तो यह द्रूस्त नहीं है अगले साल की सेल का पहला क्वाटर की इन्फोमेशन दी होगी अगर नहीं दीवी जेंटलमैन तो आप पेपर टाइप सेनेरियो देखें प्रैक्टिकल लाइज में देखें तो आपके पास यह सारी इन्फोमेशन होगी अगर बेपर टाइप सेनेरियो देखते हैं तो फिर आपको आपको अजियों नहीं करना आपके बदो जो इन्फोमेशन है उसी को यूटलाइज करें ठीक है अ जाने की ओक जनाब ठेंक यू बरी मच्छ सी उ इंशालन देनेक्स वीक